Hello everyone, आज मुलोग पढ़ेंगे Your World, written by Georgia Douglas Johnson. Suppoyant कह रही है, Your world is as big as you make it. यानि तुम्हारी दुनिया उतनी ही बड़ी है जितनी बड़ी तुम उसको बनाते हो. I know for I used to abide. यानि मुझे पता है, क्योंकि मैं पहले ऐसा किया करता था, मैं चिप कर रहा करता था, in the narrowest nest in a corner. एक कूने में पढ़ें सबसे छोटे nest में. My wings pressing close to my side. और जो मेरे पंख थे ना, वो मेरे बगल में थे, बिलकुल सटे हुए, यानि कभी भी मैंने अपने पंख तक नहीं फैलाए. So, इस poem में एक bird के बारे में बताया जा रहा है. तो यह जो poet है ना, जो narrator है, वो अपने आपको उस bird से compare कर रही है. तो यहाँ poet कह रहे हैं कि जो bird है ना, उसकी दुनिया कैसी होती है? उसकी दुनिया एक छोटे से nest में होती है, कि वहीं पे वो पैदा होता है, वहीं पे वो रहता है, तब तक उस nest में रहता है, जब तक वो आसमान में उडाना भर ले. और उस bird के punk उसके पास में रहते हैं, कभी भी उसने फैलाए नहीं है, और वो बर्ड ना, nest को अपनी ही पूरी दुनिया मान लेता है. But I sighted the distant horizon, लेकिन मैंने दूर से उस horizon को देखा. Where the skyland encircled the sea, जहां जो आसमान का, जो छोर था, वो समुद्र में जाकर मिल जाता था. मतलब ऐसा लग रहा था मानो, आसमान और जो समुद्र है, वो दूर से, सेम लग रहे थे, मतलब, matching थे, मिले हुए लग रहे थे, मिल चुके हैं, ऐसा लग रहा था. और मेरे अंदर एक बर्णिंग डिजायर थी, मेरे अंदर ये चाहत थी, मैं ये करना चाता था, और ये जो मेरी डिजायर है, ये मुझे ना परिशान कर रही थी. और वो चाहत क्या थी, कि मैं इस immensity पर, यानि मैं beautiful नजारे को देखने के लिए ट्रैवल करूं. उसके पास जाने के लिए तुम मुझे क्या करना होगा, तुम मुझे मेरे पंक को फैलाना होगा, और साथी साथ मुझे इस घोसले को, यानि इस safe zone को पीछे छोड़ना होगा. I battered the cordons around me. तो यहाँ पर वो जो बर्ड है, वो कह रही है कि मैंने अपने अपने लिए बनाए गए इन boundaries को मैंने तोड़ दिया और उनसे लड़ाई कर ली and cadded my wings on, on the breeze. और अपने पंकों को जो छोटी सी धीमी धीमी भेने वाली जो हवा है, तो उसमें मैंने फैला लिया. Then sort to the uttermost reaches. और फिर मैंने क्या किया? मैंने अपने पंकों को फैला कर हवा में उडान भरी ताकि मैं उस दूर के नजारे तक पहुँच सकू. With rapture, with power, with ease. तो मैं आगे कैसे बढ़ा? तो मैं अपने पावर के साथ, अपनी ताकत के साथ, और अपनी आसानी के साथ. पहले भले ही मुझे ये काम difficult लग रहा था. और जब मैंने एक बर कोशिश करी तो मुझे सब कुछ easy लगने लगा, आसान लगने लगा. क्योंकि मुझे न अपनी मेहनत नहीं नजर आ रही थी, मुझे अपनी मन्जिल नजर आ रही थी, कि मैं उस horizon तक जाना चाता था. So friends, यहीं पर ये poem खत्म होती है. So इस poem में न, poet अपने आपको एक bird से compare कर रही है. ये बताते हुए, कि एक चिडिया जब तक वो अपने घोसले से बाहर ने निकलती, punk नहीं फैलाती, तो तब तक वो new, नई उचाईयों को छूद नहीं सकती. ठीक उसी तरह, human beings को भी, मतलब इंसानों को भी अपने safe zone से बाहर निकलना पड़ेगा. उनको अपने comfortable zone को छोड़ कर, कोशिशे करनी होंगी, hard work करना होगा, तब ही उनको न, new achievement मिल सकती हैं, और तब ही उनके सपने पूरे भी हो सकते हैं, और वो आसमान को छूद सकते हैं. So friends, I hope that you will feel good. If you feel good, like, subscribe and share. Thank you.